दोस्तों मैं हूँ आकास पांड़े और आप देख रहे हैं यूनिक सिविल यानि मेक यूर्शल्फ यूनिक दोस्तों क्या आप पीवी स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं बहुत धेर सारी मार्केट में ओपनिंग से अगर आप सिर्फ डाल दिए पीवी ऊपनिंग्स या नुकरी.com पे डाल दिए पीवी और उसके बाद अपना सॉफ्ट्रेर को जो भी आपको अताय डाल दीजे आपको बहुत धेर सारी ओपनिंग्स पीवी के बारे में मिल अब पार्किंग बनाने के लिए एक तो मैटेड है कि आप प्रॉपर उसको बनवाओ अच्छा महीन बैटके या तो सीधे पीवी इस्ट्रक्चर से ले आया और लियाक लगा दिया फटा-फट रेल्विक जितने काम हो रहे हैं सब पीवी विस हो रहे हैं इंडस्ट्रियल स फटा-फटा फटा मुसके पलिस लेके आ ہے इसको बुटा-फटा लेका है उसके बाद कॉलंड लेकी आnar करें गरिसिंग कॉलम्स लेका है और फटा-फटा लेका दिया उससे क्य रहा है मुसकर से दस दिन में आपका पूरा कि पूरा सेत त्यार हो घया पीवie structure के बारे में दोस्तों आपको मैं बता दूं उसके निचे जो foundations हो यूज होते हैं तो गिरीलेश foundation यूज होते हैं गरीलेश foundation अभी मैं आपको image में भी दिखा दूँगा कि देख लिजए कहा कों कोंसा industrial set कैसे कैसे बनाते हैं और साथ ही साथ पीवी श्रक्चर के लिए उपनिंग इसलिए जादा है क्योंकि पहला तो है टाइम से भी दूसरा इसका लूग भी बहुत ही सांदार होता है मेंस देखने में थोड़ा से एफेक्टिव लगता है आज के टाइम में लोग अपना गार्डेन भी बनवाते हैं बाडेन के नीचे अछा सा सेट डलवाते हैं पीवी कोई बनवानी के लिए टाइम नहीं है कि बनवाएगा बैठके तो अभी इसका काम बढ़ता चला जा रहा है अभी लोग मूवी के सूटिंग करते हैं मूवी के सूटिंग में भी लोग पीवी स्रॉक्चर्स स्यूचर् है कि building बनाया suit किया उसके बड़ निकले और अबना जो structure उसको open करके क्योंकि बोल्ट joint होने लगा है open किया लेकी भी गए तो यह काफियत तक helpful हो रहा है और इसकी openings बहुत जादा निकल लिए market में तो इसके लिए आप लोग apply करो चलिए मैं आपको बता देता हूँ पीवी structures में हम लोग क्या क्या चीजे देखते हैं और कैसे कैसे को रियांग करते हैं वैसे में design का प्रोसेस है जो मेरा भी YouTube का video tutorial आने वाले मंडे को उसमें मैंने discuss किया हुआ कि इस तरीक से design करते हैं पीवी को अब ही हम देखने जा रहा है कि पीवी में क्या-क्या members होते हैं और कौन से members को क्या बोलते हैं चलिए देखते हैं प्रेस डारेक्ट आप लोग यहां पर लिख दिजएगा Google पर लोग लिख दिजएगा पीवी इंडर्स्ट्रियल सेट्स यहां पर देखेंगे तो बहुत डेर साइट है इसके आपको बैस सेट मिल जाएंगे चलिए किसी एक सेट क्यों हम लोग लेते हैं और इसके वारे डिसके जैसे यह आपको प्रॉपर दिख रहा है तो मैं इसको उपन करता हूं और इसमें कौन से member को क्या बोलते हैं सबसे पहले चीज़ तो यह इंपोर्टेट है तो अगर आप दियान से देखेंगे तो इसको इसको बोलते हैं कॉलम यह क्या आपके कॉलम से और यह क्या आपका यह आपका राफ्टर है इसको बोलते हैं राफ्टर और यह क्या है यह आपके पल्लीन से क्या है पल्लीन है जिसके उपर सेट आएगा जिससे कि अगर आप इसको complete देखेंगे तो यह है यह आपको देखे पता नहीं को नहीं और उसके अलावा अगर आप इसमें ध्यान से देखेंगे तो इसकी आइडलोजी देखिए किस तरीके से इसको बनाया गया है यहाँ पर नीचे मेंबर्स कम रखा गया है और उपर जाके मेंबर्स की साइज को बढ़ाते चले गया है ऐसा क्यों क्योंकि य आपके पास मोमेंट जादा होगा वहाँ पे आप इसको बढ़ाते चले जाएंगे अगर इसको कम्प्लीट देखेंगे इस तरीके से प्रॉपर बेल्डिंग इस तरीके से भी दिखती है और यह देखिए क्या है आपका यह के रोपी होता है और यह आप सेट तो देखी रह है आज कल तो अगora आप लगा रहे हो तो सोलर पैनल का भी लोड केल्कूलेट करना पड़ता जिसे किस मेंबर के अगर हम ने सोलर पैनल लगा दिया तो उसका लोड भी इसके साथ consider करके तो हमें structure को design करना पड़ता है कि उसका भी कुछ नखुछ तो वेट जाएगा अब द यह होता है roof monitors ठीक है roof monitors यह थोड़ा सब पूंचा रखा जाता है क्योंकि इधर और इधर से joints होता है तो इसके ऊपर इसको लगा जाता है ठीक है यह पर इसके बाद रूफ एक्टर्स होते हैं ठीक है और यह क्या है down spots है और यह sliding door अपना किसी भी टाइब कर लगा सकते हैं यह window छोटे-छोटे-चोटे यह लोग लगाया है में डोर है ठीक है और यहां पर roof रूफ ब्रेसिंग्स है यह देखिए यह ब्रेसिंग्स है ऐसे करके है और उसके रिजिट फ्रेम्स यह आप देखी रहे हो सैग रोट्स यह सैग रोट्स बोलो और उसके बाद roof extensions रूफ किन्दा बाहर निकला हुआ है wall door canopy जो आप यहां पर देखा है बाहर यह निकला उसमें मैंने discuss किया हुआ है कि अगर हम यहां पर moment देख रहे है तो moment कैसे पता चलेगा है कि यहां पर ज्यादा है कि यहां पर कम है और उपर जाके ज्यादा होता चला जा रहा है इसके नीचे हम लोग RGC के foundation यूज़ करते हैं कभी ग्रिलिश foundation यूज़ करते हैं इस तरीक चाहे बेड़ बार्किंग और किसी भी दरीके का structure हो सकता है होप आपको information अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है और आप लोग channel पर नए हैं तो हमारे साथ जुड़ जाए क्योंकि हम लोग daily civil engineering के बारे में कुछ नहीं चीज़े discussion करते हैं और वो सारी चीज़े आप के questions रहते हैं तो प्लीज नीचे question में पूछिएगा आपको कौन से question चाहिए प्लस आपको next topics कौन चाहिए किस topic में आपको information चाहिए प्लीज नीचे comment करिए definitely हम आपके लिए जैसे अभी तक आते रहें और आगे भी आते रहेंगे thank you so much for watching this video hope you like this guy जै हिंद जै वारत